हेलो फ्रैंस वेल्कम बैक टू आर यूट्यूब चैनल आज हम बनाने जा रहे हैं कंडेंस मिल्क वैसे तो मार्केट में भी कंडेंस मिल्क एजली एवलेवल होता है पर हम इसे घर पे बना के ट्राइ करेंगे आप इसे जरूर ट्राइ करें अब हम एक बाउल लेंगे और उसमें 300 एमल मिल्क लेंगे और फिर उसमें हम लगबग हाफ कप पीसी हुई चीनी लेंगे हाफ कप मिल्क पाउडर अब हम इसमें 1 टीस्पून कौन फ्लो डालेंगे ये मार्किट में इसली एवलेवल होता है और हम 1 टीस्पून बेकिंग सोडा डालेंगे इन सभी को एक विसकर के हेल्प से विसक करेंगे अच्छे तरह से मिक्स करेंगे ताकि इसमें लंस ना रह जाएं हम इसे लगबग 2 मिनट्स तक विसक करेंगे अब हम इसे एक कढ़ाई में डालेंगे और विसकर की हेल्प से इसे चलाते रहेंगे और इसे बॉयल करेंगे लो फ्लेम पे लगातार चलाते हुए हम इसे बॉयल करेंगे और तब तक बॉयल करेंगे जब तक हमें इसका कलर चेंज ना लगने लगे और थोड़ा थोड़ा मिक्शर थिक लगने लगे अब हमारा मिक्शर थोड़ा सीख हो गया है अब हम इसे बाउल में निकाल लेंगे आप इसका टेक्श्चर देखिए बिल्कुल मार्केट जैसा लग रहा है इसे हम मिठाई, खीर, आईस्क्रीम में यूज़ करते हैं ये देखिए कितना क्रीमी बना है हमारा मार्केट जैसा कंडेंस मिल्क बनकर तयार है आप इसे जरूर ट्राइ करेंगे, बहुत ही इसली बनता है अगर वीडियो पसंद आये हो तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताएं और हमारे अगले वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक्स फर वॉच्छिंग